प्रीवियसली ऑन tripura ट्रिप, इससे पहले वाली वीडियोस में हमने आपको दिखाया कि कैसे हम tripura आए और हमने दर्शन किए त्रिपुरेश्वरी देवी के। फिर हम गए tripura की बहुत बड़ी अट्रैक्शन जिसे कहते हैं डम्पूर लेक और अमेज़न ऑफ इंडिया जो कि है tripura का चाबीमुरा। चाबीमुरा देखने के बाद इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे यहाँ का एक और हिडन जेम जिसका नाम है Neermahal.
तो गाइस हम पहुंच गए हैं Neermahal, और Neermahal अगरतला से सिर्फ 1.5 से 2 घंटे की दूरी पर है। अगर आपको Neermahal देखना है तो देखो मेरे पीछे दिख रहा होगा थोड़ा बहुत Neermahal, काफी दूर है। वहाँ पे जाने के लिए आपको बोट करनी पड़ती है। ये है सामने बोटिंग, बोट से ही आप Neermahal जा सकते हो और उसके बाद आप वहाँ पे वो घूम सकते हो। हम देखते हैं, पता करते हैं कि बोट के क्या रेट हैं। मुझे यहाँ पे पैसेंजर बोट लग रही है और ऐसा नहीं लग रहा कि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं। ऐसा ना हो कि हमें उस जगह की तरह यहाँ पर भी पूरी बोट एक साथ ही पूरी की पूरी हायर करनी पड़े और जाना पड़े। अगर ऐसा होगा तो भाई प्राइस का देखेंगे क्या सीन है।
Neermahal जो कि tripura का एक बहुत ही बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन है, ये जगह अगरतला से तकरीबन 50 किलोमीटर की दूरी पे है और यहाँ पहुंचने में अगरतला से आपको लगेंगे तकरीबन 1.5 घंटा। अब Neermahal एक water palace है जो कि Rudrasagar Lake पे बसा है और Neermahal तक जाने के लिए आपको Rudrasagar Lake की एंट्री से बोट लेके जाना पड़ता है जो कि तकरीबन 15 से 20 मिनट में आपको Neermahal तक पहुंचा देती है। और यहाँ पर आपको बोटिंग के अलग से टिकट के पैसे देने पड़ेंगे जो कि है 50 रुपए।
सर कितने का है बोट का टिकट? बोट का टिकट
तो मिनिमम 20 आदमी होने के बाद मिलेगा टिकट।
कितने का होता है जब 20 हो जाते हैं तो? हाँ नहीं, जब 20 हो जाएगा तो कितने रुपए का टिकट पड़ेगा?
50 रुपये।
50 रुपए। तो कहाँ चाहिए बकरे? अच्छा इसको ये चाहिए क्या?
हाँ।
ओहो ये ले भाई, रुको एक मिनट, बस अब और मत पीछे आना। क्या इसमें क्या है कि 20 जनों की टिकट, 20 जनों की सीटिंग्स है एक बोट पे, और 20 जनों को होने के बाद ही वो एक बोट निकालेंगे। एंड 12 जने हो चुके हैं, 8 जने बचे हैं, बस 8 जने फटाफट आ जाए तो हम निकल जाएंगे भाई।
और 3 सीट चाहिए बस।
बस 3 सीट चाहिए। 6 जन आ गए, 2 जने तो आ गए।
हाँ हो गया।
देख बकरा भाई हमने दे दिया, दोबारा मत आना। ये देख, अच्छा ठीक है, रुक रुक रुक, सारा ले ले, ये ले भाई आजा। अब खुश? एक टिकट मुझे भी दे देना। 20 जने पूरे हो गए हैं और सिर्फ 50 रुपीज की टिकट थी Neermahal जाने के लिए। So it's a passenger boat, they only move the passenger boat and there are 20 people at least. It means मतलब 1000 रुपए में एक पूरी बोट निकल जाती है।
এদিকে ঘুরে ভাই, এমনি বল, এমনি বল।
फ्रंट पे सीट मिल गई है। I don't know if they will let me sit here और not, but I will try to sit here क्योंकि यहाँ से व्यू और वीडियोस बहुत अच्छी आती है। कह रहे हैं कि Neermahal जाने में वापस आने में कम से कम 1 घंटा लग जाता है, तो हमारे पास टाइम है, we are not late. इसके बाद हमें सीधा बस अगरतला जाना है और अपने होटल में चेक इन करना है। एंड if possible तो हम क्या करेंगे, हम रात शाम को इंडो बांग्लादेश बॉर्डर भी जरूर देखेंगे।
तो गाइस निकल पड़े हैं Neermahal के लिए। एकदम मेरे सामने है Neermahal. बोट की एकदम चोटी पे बैठा हूँ मैं, एकदम टाइटैनिक वाले एरिया पे, एकदम कोने पे। ठंडी हवाएं चल रही हैं, हल्की सी धूप है, मौसम बहुत अच्छा है। पूरी बोट मुझे हायर नहीं करनी पड़ी। मेरे पीछे आप देख रहे होंगे बहुत सारे पैसेंजर आ चुके हैं ऑलरेडी। अब ये Neermahal क्यों फेमस है ये देखते हैं।
तो हम बोट लेके निकल पड़े Neermahal की तरफ। Neermahal जाते समय हमें पार करना पड़ा एक बहुत ही खूबसूरत Rudrasagar Lake. कहते हैं कि इस लेक को देखने बहुत दूर दूर से टूरिस्ट tripura आते हैं और यहाँ की सबसे अच्छी बात यह है कि आप Neermahal और Rudrasagar Lake के मजे एक साथ ले सकते हैं।
और ये बीच में ना पत्ते वत्ते आ रखे हैं, बोट इनके बीच में से चीरती हुई चली गई भाई साहब। ऐसा लग रहा है नदी के ऊपर खेती हो रही है। ये गाइस मेरे पीछे Neermahal, जो यहाँ के राजा थे वो उन्होंने महल बनाया था यहाँ पर आराम करने के लिए। तो वो इनका हॉलीडे होम था, मतलब छुट्टी मनाने यहाँ पर आते थे सिर्फ आराम करने के लिए। भाई पत्तों में फंस गया मैं। भाई ये बोट वापस कितनी देर में जाएगा?
40 मिनट।
40 मिनट। ठीक। भाई Neermahal देखने से तो बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है, एकदम पानी के ऊपर ही बसा हुआ है एकदम, इसीलिए इस जगह का नाम है Neermahal, the water palace. 40 minutes में हमारी बोट वापस जाएगी, तो हमने 40 मिनट है हमें ये जगह घूमने के लिए हमारे पास। I don't think इससे ज़्यादा लगेगी।
तो अब पहुंच गए थे हम Neermahal और वहां जाके हमें पता चला कि बोटिंग के साथ साथ Neermahal की एंट्री के लिए भी आपको 30 रुपए की टिकट लेनी पड़ती है और आप चाहें तो वहां पे ऑडियो गाइड भी ले सकते हैं जिसका रेट होगा 100 रुपए। बट क्योंकि जब हम वहां पहुंचे तो वहां की ऑडियो गाइड खराब थी, इसीलिए tripura tourism development corporation limited के कर्मचारी मिस्टर प्रशांत ने हमें पूरे महल की पूरी विस्तार में जानकारी दी।
इस लेक का नाम है रुद्र सागर। इसका एरिया है 5.3 किलोमीटर स्क्वायर।
ओके।
और इस महल का नाम है Neermahal. Neer means water palace. Tripura का लास्ट महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर, उनका समर पैलेस था ये। 1930 में इस महल का काम शुरू हुआ, 1938 में कंप्लीट हुआ। Construction by Martin in Ban company, British.
British company.
इस महल का लंबाई है 400 मीटर, टोटल 24 रूम्स है।
इसी के साथ साथ उन्होंने हमें बताया कि कैसे Neermahal की हिस्ट्री महाभारत के समय से चलती आ रही है।
184 राजा जो था हमारे tripura में, महाभारत से शुरू हुआ है, बहुत पहले से महाभारत से शुरू हुआ है।
महाभारत से। ओके।
महाभारत में हमने सुना है, महाभारत में भी हमारा tripura का वो जो है राजा जुड़ा हुआ था, ऐसे ही कुछ सुना है हमने।
ओ अच्छा, अच्छा।
क्योंकि दुर्योधन तो असुर जैसा था ना, tripura का महाराजा को बुलाया था उधर, हमारा साथ दो बोल, हाँ हमारा साथ दो दिया।
अच्छा, हमारा साथ दो महाभारत में।
उसको भी दिया है ना, पांडव नहीं, कुरूप का सर, कौरव है, कौरव का सर।
पांडवों ने, कौरवों ने, अच्छा कौरवों की तरफ से थे ये।
फिर हमने देखा कि Neermahal के महाराजा महाराजा बीर विक्रम ने इस महल में क्या क्या बनवाया था और कैसे ये महल उस जमाने का सबसे मॉडर्न महल था।
ये 1930 का फ्लोर बना हुआ है।
अब 30 का बना हुआ है। ये देखिए रिबन कितना चमकता है, ऐसा लगता है जैसे कल परसों लगाया है, लेकिन 1930 का। ये था महाराजा का बेडरूम और ये था बाथरूम। बाथरूम को देखने से आपको अंदाजा हो जाएगा कितना रुचि वाला महाराज था, जबकि एक बाथरूम का टेम्पल जैसा लगता है। देखिए कोमोड था इधर में, 1930 में कोमोड था हमारे इंडिया में,
नहीं, यहाँ पे कमोड लगा रखा था उन्होंने,
कोमोड था, कोमोड का पाइपलाइन अभी भी लगा हुआ है।
5 स्टार होटल बना रखा था 1930 का।
हाँ, शौकीन महाराज था। अब देखिए और भी बहुत बहुत कुछ देखेंगे, अंदाजा नहीं कर पाएंगे कि कितना शौकीन महाराज था।
हाँ, शॉपिंग मॉल,
ये हो गया महाराजा का डांसिंग रूम, ये था बेडरूम, ये महाराजा का बेडरूम था और ये डांसिंग रूम था।
डांस रूम
जबकि महाराजा इस महल को बनाया, समर पैलेस नाम दिया है और इसमें सिर्फ एंजॉय करने के लिए आते थे भाई।
हॉलीडे के लिए। हाँ, ये सब कहाँ पता चलता उस गाइड में।
सिर्फ आप हेडफोन लगाया था, सिर्फ सुनता था।
हाँ,
ये था कॉन्फ्रेंस हॉल, महाराजा का सिंहासन इधर हुआ करते थे और चारों तरफ से गद्दा बिछा होते थे। जब भी महाराज आते थे अपना अपना हिसाब किताब लेकर जमींदार लोग आते थे, अपना अपना गांव का कोई जमींदार लोग होता था तो ये लोग आप जो पब्लिक से टैक्स लिया करते थे वही टैक्स आकर इधर ही जमा होते थे। अपना अपना गाँव का कोई प्रॉब्लम होने से महाराजा से बात किया करते थे, इधर से प्रॉब्लम सब करते थे।
पहला गार्डन था वो महाराजा के लिए था।
महाराजा का था और ये गार्डन महारानी के लिए, और जबकि महारानी का हिस्सा इस तरफ है, लेडीज सर्वेंट लोग इधर ही रहते थे इस रूम में, और ये इस तरफ था डाइनिंग और किचन, किचन था।
हाँ, ओके, डाइनिंग और किचन, ओके। तो भाई अभी इन्होंने हमें बताया, बहुत सारी चीजें बताई, राजा का रूम कौन सा था, रानी का रूम कौन सा था, और कैसे राजा का बेटा सारा सामान यहाँ पे ले गया आजादी के बाद, जब यहाँ पे किसी का मेंटेनेंस नहीं रहा उसके बाद उनका बेटा यहाँ पे सारा सामान उठा के ले गया। इनफैक्ट यहाँ पे जो इटालियन टाइल है, मार्बल लगे हुए थे, जो पर्दे वर्दे, बाथरूम में जो फिटिंग्स थी, सब कुछ लोग यहाँ पे मतलब तोड़ तोड़ के ले गए। उसके बाद सरकार ने इस महल को अपने कब्जे में लिया और इसको मेंटेन करा बहुत दिनों तक, तब जाकर ये महल अब टूरिस्ट के लिए खुल पाया है और अब भी इतना सुंदर है। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि तब कितना सुंदर हुआ करता होगा ये, जिस टाइम यहाँ पे सब कुछ लगा हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अब हमने अभी सबसे पहले देखा राजा का एरिया जहाँ पर वो लोगों से मिलता था और जहाँ पर वो रहता था। फिर देखा हमने रानी का एरिया जहाँ पे उनका बाथरूम और उनका बेडरूम और बच्चे अच्छे रहते थे। फिर हमने देखा वहाँ पे किचन है और जहाँ के उनके सर्वेंट्स रहते थे। ये था रानी का गार्डन। अब हम आगे देखेंगे यहाँ पे जो एम्पी थिएटर था वो कैसा था। मतलब महल तो देखो व्हाइट कलर का महल है जो खड़ा हुआ है, हम ऐसे भी देख लेता, लेकिन इसके पीछे की जो स्टोरी है ना सर, वो इसको इंटरेस्टिंग बनाती है। और वो स्टोरी कहाँ पता चलेगी, जो भी यहाँ पे घूम रहे हैं स्टोरी थोड़ी पता है उनको। ये अभी हमने देखा यहाँ का एम्पी थिएटर और हमारे जो गाइड साहब है उन्होंने हमें यहाँ की बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी भी बताई। मेरे पीछे आपको दिख रहे होंगे चार गुंबद और ये भी इस महल की एक शान है। स्टोरी के बारे में उन्होंने जो हमें बताया कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने ही यहाँ के राजा को मोटिवेट किया था एक स्टोरी, एक पोएम सुना के, क्योंकि उनकी वाइफ, राजा की वाइफ की डेथ के बाद जो राजा जी थे वो बहुत हताश हो गए थे। वो कह रहे थे नहीं हम प्रशासन नहीं चलाएंगे। तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी आए, उन्होंने एक स्टोरी सुनाई, एक पोएम सुनाई, जिससे राजा इतने मोटिवेट हो गए कि हाँ चलो हम आप ये प्रशासन जरूर चलाएंगे। और ये बात भी इन्होंने हमें बताई कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी को अगरतला में राजा ने एक घर भी बना के दिया, एक महल भी बना के दिया है, जो आज भी हम जाके देख सकते हैं। तो अगरतला जब हम कवर करेंगे भाई जरूर कोशिश करेंगे वो महल उनका रविन्द्रनाथ टैगोर जी का जरूर जाए। आपका शुभ नाम क्या है सर?
मेरा नाम प्रशांत कुमार शाह, मैं TTDC tripura tourism development corporation से जुड़ा हुआ हूँ।
तो भाई यहाँ पे जो हमने ऑडियो गाइड लेने की सोची थी वो ऑडियो गाइड यहाँ पे खराब थी। उन्होंने क्या करा, जो बंदे बैठे थे उन्होंने बोला कि चलो मैं ही चलता हूँ आपको और मैं ही सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा। मैंने कहा भैया इससे अच्छी बात तो हो ही नहीं सकती, आप चलो, क्योंकि ऑडियो गाइड सिर्फ वही बताएगी जो उसमें रिकॉर्डेड है, लेकिन आप बताओगे पूरी स्टोरी, आप बताओगे इस महल की असली कहानी। और उन्होंने एक्चुअली में इस महल की असली कहानी बताई है भाई, कैसे इस महल को बनवाया गया, कैसे रविन्द्रनाथ टैगोर ने इस महल का नाम Neermahal रखा, और कैसे यहाँ पे राजा और रानी के अलग अलग चेम्बर्स बने हुए हैं। जब 1997 में आज़ादी मिली और डेमोक्रेसी आई तो यहाँ से राजपाट चला गया। तो उस टाइम जो राजा के बेटे थे वो इस महल को खाली करके यहाँ पे जितना भी माल सामान पड़ा हुआ था उस खाली करके ले गए। उसके बाद बहुत दिनों तक इस महल को किसी ने भी नहीं संभाला, एकदम खाली पड़ा था। यहाँ के लोकल लोग इस महल में आके रहने लग गए थे और इस महल की जितनी भी सुंदर चीजें थी, जैसे यहाँ की टाइलें थी, यहाँ के पत्थर संगमरमर के पत्थर बिछे हुए थे, यहाँ पे जो पर्दे लगे हुए थे, यहाँ के जो मुगलई आर्ट के कांच लगे हुए थे, वो सब लोग छीन छीन के उतार उतार के ले गए, तोड़ तोड़ के ले गए। बहुत दिनों बाद पुलिस प्रशासन ने इस महल का कंट्रोल लिया, लोगों को यहाँ से भगाया, यहाँ की मेंटेनेंस करी, मरम्मत करी, इस पूरे महल को दोबारा रेनोवेट करवाया, तब जाके ये महल टूरिस्ट के लिए खुला था और तभी से हम लोग यहाँ पर आ पाते हैं। तो भैया ये जबरदस्त स्टोरी इस महल के बारे में मुझे अब पता चली, पहले बिल्कुल नहीं पता थी। एंड thanks to sir जो यहाँ पर आए और मुझे सब कुछ एक्सप्लेन किया। अब हमें सिर्फ 40 मिनट मिले थे कि हम यहाँ पर रुककर ये महल देख सके। चलो भाई अब नीचे चलते हैं क्योंकि हमारी बोट आ चुकी होगी और वो हमें बुला रहे होंगे और मुझे पता नहीं चलेगा इस महल के कौन से कोने में मैं खो जाऊंगा, इसलिए फटफट फटफट नीचे चलते हैं भाई। वहाँ चाहे वेट कर लो 5 मिनट, लेकिन अगर यहीं रह गए ना तो दिक्कत हो जाएगी। भैया वो बोट चली गई मेरी, वो तो 40 मिनट तो हुए नहीं अभी।
ये जो बूढ़ा है इनके साथ में आप जाएंगे।
हाँ अच्छा वो चली गई, देखो तो जल्दी चली गई।
वो चला गया। ये तो जो लोग पहले था उनको लेकर गया है, अभी आपको छोड़ के गया ना, अभी ले जाएगा ये लोग आएंगे तो उनका साथ में चलाइए।
हाँ अच्छा जो हम मेरे साथ आए थे, हाँ ठीक ठीक है। ये है भाई यहाँ का welcome gate. जब जो भी लोग आते थे वो यहाँ से उनका welcome हुआ करता था। भाई welcome gate में सबसे पहले देखना चाहिए, हम सबसे लास्ट में देख रहे हैं, कोई बात नहीं। लेकिन ये पूरा एक छोटा सा पाथवे जाता है जो महल की दूसरी तरफ को जोड़ता है। महल की दूसरी तरफ सारे सिपाही लोग रहते थे। तो भाई ये जो हमने अभी जगह देखी, यहाँ पे रहते थे जो राजा थे उनके सारे सिपाही लोग, और वो जो पहले हमने जगह देखी थी वो सारी वहां पे रहते थे राजा और रानी। बहुत ज्यादा भव्य और सुंदर महल है भाई ये। मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत बड़ा है, नहीं बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन उस जमाने में ये पता चल गया कि वहाँ के राजा बड़े शौकीन थे भाई, बहुत शौकीन थे। उन्होंने अपने इस महल में ऑलमोस्ट सारी चीजें रखी हैं जो आज के मॉडर्न इस जमाने में होती हैं, चाहे वो बाथ टब हो, चाहे वो अपना कमोड हो, चाहे वो स्पा हो, एक बेडरूम हो, एयर कंडीशनर, और इनफैक्ट इस महल पे बिजली के लिए वो यहाँ पे 2-2 3-3 जनरेटर भी रखते थे। वो जो मैंने अभी आपको रूम दिखाया वो 3 जनरेटर वहीं रखे रहते थे। It is an amazing sight for sure. Guys हो गया हमारा Neermahal फोर्ट भी कवर।
और अब हम इसी बोट में, जो मेरी बोट आई थी वो तो वापस चली गई क्योंकि मुझे कवर करने में काफ़ी टाइम लग गया, 40 मिनट्स उन्होंने हमें दिए थे। तो जो अगली बोट आई है मैं उसमें बैठ के जाऊंगा, उसमें मैं पहले ही आके बैठ गया। मैंने कहा कोई ये ना हो कि दूसरी भी निकल जाए, इसके बाद तो कोई बोट भी नहीं है। अब हम चलते हैं वापस, अपनी टैक्सी में जाएंगे और सीधा पहुंचेंगे अगरतला। अगरतला में हमने होटल बुक कर दिया, आज होटल में रहेंगे, रात को एडिटिंग करेंगे बैठ के, और कल हम घूमेंगे पूरा अगरतला। और कल शाम को हमारी फ्लाइट है दिल्ली की। ये वाला महल घूमने में बहुत मजा आया, बहुत अच्छा लगा। इसके बहुत सारे सीक्रेट्स और बहुत सारी स्टोरीज पता चली। और जो हमारे गाइड साहब थे वो तो बहुत ही बढ़िया थे भैया, उनको वो ऑडियो गाइड से कहीं फार फार बेटर थे। मतलब उन्होंने फील दे दिया, ऐसा लग रहा है पूरी की पूरी मूवी दिखा दी हमें, पूरे इस महल की हिस्ट्री की मूवी हमें दिखाई है उन्होंने। तो मैं भी ट्राई करूंगा अपनी वीडियो में वो डाल सकूं कि वो फील आ जाए कि हाँ भैया आपको पता चले कि ये स्टोरी किस तरीके से चल रही थी। यही हमारा मकसद रहता है भाई, अच्छा अच्छा फील कराना, अच्छी अच्छी चीजें दिखाना, अच्छी अच्छी जगह ले जाना आप लोगों को, और खुद भी घूमना, इन the process खुद भी घूमना। तो गाइज हम पहुंच गए हैं अपने पोलो टावर्स होटल। और बुकिंग करने से पहले मुझे ये नहीं पता था कि ये अकेला 5 स्टार होटल है पूरे tripura का। And this is one of the biggest hotel in whole Tripura state. भाई पूरी स्टेट का सबसे बड़ा होटल है, मुझे नहीं पता था बुकिंग से पहले। मैंने इसलिए बुकिंग कर ली कि इसमें रेट अच्छे मिल गए थे, डिस्काउंट अच्छा मिल गया था और मुझे होटल अच्छा लगा। मैंने कहा लास्ट दिन का होटल है तो थोड़ा सा बेटर होटल कर लेते हैं। ये मेरे पीछे होटल, let's go inside. हमारी बुकिंग ऑलरेडी है एंड I think मैं डिनर आज होटल में ही करने वाला हूँ क्योंकि अब मेरे को कहीं और जाने का मन नहीं है। Thank you ma'am. नमस्कार सर, नमस्कार। Hello sir, sir I have a booking in the name of Anuj Bansal. भैया होटल में तो मुझे कोई कमी नहीं लग रही, super duper 5 star hotel इसे ही बोलते हैं। और जो tripura का सबसे बेस्ट होटल है वो तो बढ़िया हो गई होगा यार। अब यहाँ पे खाने का प्राइसेस बहुत अच्छे हैं, बहुत ज्यादा है। 400 रुपए का एक बर्गर है, 600 रुपए की एक सब्जी है। तो ऑफकोर्स सी बात है, it is not a normal rate, it is expensive rate, but taste अगर उसी लेवल का हुआ तो हमें पैसे नहीं चुभेंगे। तो मैंने अभी देखता हूँ, मैंने सोचा है कि मैं यहाँ का एक बढ़िया सा क्लासिक बर्गर मंगा लूँ रात को खाने के लिए, या फिर मैं एक सब्जी और आलू नान मंगाऊंगा, आलू कुलचा। मेरा रूम किधर है? ये देखो सर, ये है 406 हमारा रूम, खुल गया। ये है हमारा रूम। सबसे पहले शुरू करते हैं अलमीरा से। यहाँ की अलमीरा नॉर्मल अलमीरा की तरह है, सब कुछ है इसमें, बस कुछ भी नहीं है। लगेज रखने के लिए है। ये coffee tea maker, I think नीचे फ्रिज होगा। यस, फ्रिज में मिनी बार है, नहीं खाली है। अब देखते हैं जरा यहाँ का बाथरूम कैसा है। यहाँ पे बाथरूम में ओके शावर केस दे रखा है, बढ़िया। And we have good seat, रोका की हेयर ड्रायर के साथ। ये है LED, 42 inches LED दे रखा है। अच्छा एक स्टडी भी दे रखी है, चलो यहाँ बैठ के खाना खा सकते हैं। We have a couch, a big couch, और ये है हमारा बेड।
तो भाई होटल का रूम बहुत बढ़िया है, देखने से भी और रहने से भी। गद्दा बहुत सॉफ्ट है, बढ़िया है, मतलब पैसे की वर्थ है। अगर 4000 4500 रुपए देके आप ये रूम बुक करवाते हैं तो I think it is worth it, सही रहेगा ये रूम बुक। तो गाइस सेटल होने के बाद हमने इन रूम डाइनिंग से ऑर्डर कर लिया था और हमारा खाना भी आ चुका है। मैंने ऑर्डर किया था एक बर्गर और cheesy fries with vanilla shake. देखो क्या जबरदस्त लग रहा है देखने में, दिखाता हूँ आपको। ये आए हैं हमारे चीजी फ्राइज और इसके साथ ये आया हमारा बर्गर, अनियन रिंग्स भी साथ में दिए हैं और ये है हमारा vanilla shake, ketchup, straw, salt and pepper, plate, knife सब कुछ दिया है साथ में। अब खाने के बाद मैं सो जाऊंगा और आपसे मिलता हूं अब कल सुबह। कल सुबह हम कवर करेंगे अगरतला। तो गुड नाइट गाइस।
तो ये था हमारा आज का दिन जिसमें हमने आपको दिखाया Neermahal, और कल अब हम घूमने वाले हैं अगरतला, और इससे अगली वीडियो में हम आपको दिखाएंगे अगरतला की सारी बेस्ट घूमने की जगहें। तो हमारी अगली वीडियो जरूर देखना, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं, और यदि आप नए हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। बस दबाइए लाल बटन और उसी के साथ दबाइए घंटे का निशान, जिसके बाद आप क्लिक कर सकते हैं ऑल नोटिफिकेशन। और हमारे चैनल की सारी ट्रिप्स के बिहाइंड the scenes आपको मिलेंगे हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ हमारे इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो करें और वहां जाके देखें कि कैसे बनाते हैं हम ये सारी वीडियोस। तो बस अभी इंस्टाग्राम पे जाओ और हमारा फॉलो बटन दबाओ। और इस वीडियो के लिए हमारा कमेंट कॉन्टेस्ट का सवाल ये है कि Neermahal जिन्होंने बनवाया उन महाराजा का नाम क्या था? तो हमारे कमेंट्स में जरूर लिख के बताएं। आपको पता ही है जो भी हमारी एक महीने की मेंबरशिप लेता है और करता है सबसे ज्यादा और सबसे सही कमेंट, उसे मिलते हैं couple movie tickets absolutely free. तो आज ही हमारी मेंबरशिप ज्वाइन करें और खेलते रहे कमेंट कॉन्टेस्ट। और हम हर महीने के कमेंट कॉन्टेस्ट के विनर अनाउंस करते हैं हमारे मंथ के पहले लाइव सेशन में, जो कि होता है मंथ के पहले सैटरडे को। जी हाँ, हर मंथ का पहला सैटरडे हम करते हैं लाइव सेशन, जिसमें हम प्रीवियस मंथ के कमेंट कॉन्टेस्ट के विनर अनाउंस करते हैं। तो कमेंट कॉन्टेस्ट खेलते रहें और हमारा लाइव सेशन जरूर अटेंड करें। It was very nice to be with you again. Be well. नमस्ते।
और उस तरफ भी जाता है।
18 मुड़ा का जो अंदर जो है सुरंग जो है, वो यही है।
हाँ अच्छा, सुरंग भी बना रखा है।
हाँ, सुरंग भी बना रखा है, यही ये सुरंग है जो इससे निकलते हैं तकरीबन आधा घंटा लगता है।
ओहो अच्छा
जो सुरंग है आधा घंटा लगता है, पूरा अंधेरा है अंदर।
अच्छा, हाँ। अब अगरतला आ गए हम, उज्जयंता पैलेस।
हाँ, अगरतला है, ये है उज्जैन के प्लेस। इससे बनाने में तकरीबन 2 महीने लगा है।